जिन्दगी में शिक्वा करे भी तो किस से करे यह दर्द भी मेरा है और दर्द देने वाले भी अपने हैं खामोशया कभी बेवजा नहीं होती कुछ दर्द ऐसे भी होते हैं जो बताने के काबिल नहीं होते सिर्फ तूटे हुए लोग ही जानते हैं कि तूटने का असली दर्द क्या होता है किसी की कदर उतनी करना जितनी वो आपकी करता है क्योंकि बेहिसाब कदर करना भी आपका सकून तबाह कर सकता है दो के बाद लोगों से रिष्टे बनाने से बेतर है आप अकेले रहना सीख लो यकीन मानिए जिस दिन आप अकेले रहेंगे बहत जादा खुश रहेंगे वक्त ने सिखा दिया है हमें सब की असलियत वरना हम तो वो है जो सब को अपना कहते थे मैं वो खुश नसीब इनसान हूँ जो मतलब होने पर भी सब को याद आता हूँ छुपी होती है किसी की हजारों फिलिंग उन शब्दों में जब जिसे लोग शायरी समझ कर तालिया भजा देते हैं दनवान तो हम भी बहुत थे पर मेरी दोलत सिर्फ दिल थी हमने इसको खर्च बहुत किया लेकिन अख्सोस दुनिया से गिनती ही नहीं जिन्दगी मगर कोई इनसान आपके बिना खुश है तो उसको खुश रहने दो अगर आप उसकी खुश ही नहीं देख सकते तो फिर महबत के सी लोगों से मिलोंगे तो मुझे बुरा ही पाऊंगे जिस दिन मुझे से मिलोंगे तो मुस्कुरा कर ही जाऊंगे किसी को चाकर छोड़ देना असान होता है लेकिन किसी को छोड़ कर चाना तब पता चलता है कि महबत किसे कहते है कौन कहता है कि इनसान रंग नहीं बिदलता कभी किसी के चेहरे पर सच बोल कर तो देखिए उस इनसान का एक नया चेहरा ही सामने आएगा जिन्दगी में कभी खुद को किसी इनसान का अधिमत बनाना क्योंकि इनसान केवल मतलब से प्यार करता है किसी को दोका देना इनसान की जीत नहीं बलकि इनसान की सबसे बड़ी हार होती है बात तो सिर्फ जजबातों की है जनाब वरना महबत तो साथ फैरों के बाद भी नहीं होती माप तो हम सब को बार बार कर सकते हैं लेकिन भरोसा हम बार बार नहीं कर सकते जिस इंसान में खुद जुकने की हिम्मत होती है वो दुनिया को जुकाने की हिम्मत रखता है इंसान को मुसीबत में सला से कहीं ज़्यादा जरूरत किसी अपने के साथ की होती है अगर वीडियो पसंद आईए तो उसे लाइक और शेयर करके जरूर जाना मैं मिलता हूँ आक से अगली वीडियो में तब तक के लिए साइनिंग ओफ